अज़ीज़ बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये सबक दसवीं जमात के बच्चों के लिए है। ये चैप्टर वन का दूसरा पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं। इसमें हमद बारी ताला से ये जो अशार पढ़े थे हमद बारी ताला के, उसमें से कुछ अशार जो बचे हुए हैं आज के सबक में पढ़ेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। ये सबक हम जो नज़्म है इसका लिखने वाला इस्माइल मेरठी है। ये अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ व हम्द सना अपने अशार के ज़रिए से किस तरह से कर रहे हैं, आप उसको गौर से पढ़ें और सुनें और समझने की कोशिश करें। ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ फिरती है जो चहकती। आप जो प्यारी प्यारी चिड़ियों को, इतनी खूबसूरत चिड़ियों को जो देखते हैं और उसको चहकना, फुदकना, एक डाल से दूसरे डाल पे उछल करके कूद करके जाना, इसका उछलना, उसके उछलने का जो तरीका है उसको देख करके हमें कैसा महसूस होता है। ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ फिरती हैं जो चहकती, कुदरत ने तेरे इनको तस्बीह का बनाया। कभी इस डाल पे जा कर के फुदक करके चहचहाती है, कभी उस डाल पर के जा, उस डाल पर जा कर के चहचहाती है। तो अल्लाह ताला ने इसकी चहचहाट में कुदरत की तस्बीह को नज़र, कुदरत की तस्बीह इसमें महसूस होती है कि अल्लाह ताला ने इसके चहचहाट में अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही है। रहमत से तेरी क्या क्या है नेमतें मुयस्सर। अल्लाह ताला की रहमत से हमें इतनी सारी नेमतें मुयस्सर हैं जिसका हम जिक्र नहीं कर सकते, जिसका हम शुक्र भी नहीं बजा ला सकते। बहरहाल रहमत से तेरी क्या क्या है नेमतें मुयस्सर, इन नेमतों का तुझको है कदरदा बनाया। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। हम पूरी ज़िंदगी अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करते रह जाएँ फिर भी हम शुक्रिया अदा नहीं कर सकते, लेकिन हम यहाँ तक ये कर सकते हैं कि शायर ने ये कहा है कि अल्लाह ताला ने जहाँ हमें नेमतों से नवाजा है तो नेमतों के नवाजने के साथ साथ हम इसका उसका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि अल्लाह तूने हमें इन सब नेमतों से नवाजा है। हर चीज़ से है तेरी कारीगरी टपकती, ये खा ये कारखाना तूने कबराएगा बनाया। अल्लाह ताला की <clears throat> बनाई हुई जितनी चीज़ें हैं, चाहे तख्लीकी हो या मसनूई हो, जितनी सारी चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों को अगर गौर से देखें और उसको समझने की कोशिश करें तो अल्लाह ताला की कारीगरी से इस चीज़ से टपकती है। और अल्लाह ताला ने ये जब दुनिया बनाई है, ये दुनिया रायगा नहीं है, बल्कि इसका कुछ न कुछ मकसद है, इसका कुछ न कुछ वजह है। तो बच्चों, आज हमने इस चैप्टर वन के पार्ट टू में मुकम्मल अशार पढ़े हैं, उसको गौर से सुने और समझने की कोशिश करें। इस्माइल मेरठी ने अपने अशार के ज़रिए से अल्लाह ताला की हम बयान की है। अब कुछ अल्फाज जो बचे हुए हैं उसको भी गौर से पढ़ें और उसको याद करने की कोशिश करें। जो अल्फाज शायद मैंने पहले भी सबक में बता रखी है। इसको गौर से देखें। खुशनुमा का मतलब खुशनुमा, अच्छी दिखाई देने वाला, खूबसूरत कह सकते हैं। खलत, कीमती लिबास जो किसी बादशाह या अमीर के जानिब से किसी को एजाज़ के तौर पर दिया जाए। चश्मा, सूता वो जगह जहाँ ज़मीन फूट कर पानी निकलता हो। तस्बीह ख्वां, खुदा की पाकी बयां करने वाला, यहाँ चहचहाते हुए परिंदों को तस्बीह कहाँ कहा है। मुयस्सर होना, हासिल होना, कदरदां, कदर करने वाला, कारखाना काम करने की जगह, मुराद यहाँ पे दुनिया है, रायगा का मतलब बेकार, फजूल। तो बच्चों, ये आपका सबक मुकम्मल हुआ। इंशाअल्लाह अगले सबक में इसके सवाल व जवाब आप पढ़ेंगे और सुनेंगे। उसके अलावा इसका जो मरकज़ी ख्याल है उसको भी जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम।